हेलो दोस्तो आम सभी ने एनिमल्स तो देखे ही है कुछ एनिमल्स साइज में चोटे तो कुछ एनिमल्स साइज में विशाल होते है जैसे कि ब्लू एल और एलिफंट इन जानौरों का साइज देख करी हम सब सोच में पड़ जाते है कि इतने विशाल जीव भी हमारे धर्ती पर अभी मोजूद है जिने हम लाइव देख सकते हैं आज हम ऐसे ही कुछ जानौर के बारे में बताने वाले है जिनका साइस बहुत ही ज्यादा बड़ा है सो दोस्तो वीडियो लाश्ट तक देखिए बहुत मज़ा आने वाला है आपको तो पता ही है कि टाइगर कितना खतरना होता है टाइगर को देखके हम सब के हाथ पाउक आपने लगते हैं लेकिन अगर क्या होगा जब नॉर्मल टाइगर से दो गुना बड़ा टाइगर आपके सामने आ जाए आप तो बिल्कुल शौक हो जाओंगे लेकिन हमारे धर्ती पर ऐसा टाइगर मोजुद है जिसका नाम साइबरियन टाइगर है साइबरियन टाइगर नॉर्मल टाइगर से दो गुना बड़ा और शक्तिशाली होता है इसकी तो पूची लगबग 3 पी तक लंबी होती है ये टाइगर सबसे खत्तरनाक जानौरों में से एक है जो चाइना के नौर्थ और रशिया के इस्ट में पाए जाते है इसकी पूरी लंबाई लगबग 11 पी तक होती है साइबरियन टाइगर का वजन लगबग 380 किलो तक होता है ये टाइगर लगबग 65 के एमपेल के रफ्तार से दोड़ सकता है साइबरियन टाइगर बर्फ में भी सर्वाइव कर सकता है नमबर 9 पर है गोलेट टेरंडूला मकडी अब ज़र इस मकडी को देखिए इस मकडी का साइज इतना बड़ा है कि इसे आसपास देख की डर लगने लगेगा कुछ मकडिया साइज में छोटी होती है लेकिन ये तो नॉर्मल मकडी से कापी ज्यादा बड़ी है ये मकडी लगबग 25 साल तक जिवित रह सकती है इस मकडी का साइज लगबग 11 इस तो होता है नमबर 8 पर है आपरिकन एलिफंट हमारे धर्ती पर पानी में सबसे बड़ा जिव ब्लू एल है तो जमिन पर सबसे बड़ा जिव एलिफंट है लेकिन क्या आपको पता है कि सबसे बड़े साइस के हाथी आपरिका में पाए जाते है और ये हाथी आपरिका के 37 देशों में पाए जाते है आपरिकन हाथी को देखने के लिए बहुत सारे टूरिस्ट आते जाते रहते है आपरिकन हाती लगबाग 70 साल तक जिवित रह सकते है इस हाती की लंबाई लगबाग 24 फीट तक हो सकती है ये हाती 40 केमपेल के रप्तार से भाग सकता है आपरिकन हाती का वजन लगबाग 11 तन तक हो सकता है हम सबी ने बटरफ्लाई तो देखी ही है कुछ इतनी रंग बेरंगी और खुबसूरत होती है जिने देख के ही मन को सुकून मिलता है लेकिन क्या आपने कभी ये सोचा है कि बटरफ्लाई कितनी बड़ी हो सकती है अटेकस एटलास एक 80 बटरफ्लाई है जो साइज में नॉर्मल बटरफ्लाई से तीनकुना बड़ी है ये बटरफ्लाई लगबग 14 इंश तक लंबि हो सकती है ये बटरफ्लाई जयादा दिन तक जिवित नहीं रह सकती है ये लगबबग 203 तक जिवित रह सकती है और इसकी लंबाई की बात करें तो ये लगबग 13 इंच तक लंबा हो सकता है गोलियत प्रॉग का वजन लगबग 3 किलो 200 ग्राम तक हो सकता है गोलियत प्रॉग आपरिका में पाई जाते है नमबर 5 ज्यूस क्या आपने कभी इंसान जितना बड़ा डॉग देखा है अगर नहीं तो जरा इस बड़े साइस के डॉगी को देखिए जो लंबाई में दुनिया में सबसे बड़े डॉगी होने का किताब अपने पास रखता है इस डॉगी का नाम ज्यूस है ये डॉगी 2012 और 2013 में गिनिजबू को अपरिकॉर्ड में भी शामिल हुआ है ये डॉगी जब दो पेरों पर खड़ा होता है तब इसकी लंबाई लगबग साथ पीटत होती है इस डॉगी का वज़न लगबग 70 किलो है अब मिले धर्ती के सबसे खतरनाक जानोरो मेंस एक जिसका नाम एनकॉंडा है ये जीव तो इतना खतरनाक हो सकता है कि आप सोच भी ने सकते लेकिन क्या आपको पता है कि दुनिया का सबसे बड़ा एनकॉंडा कौनसा होता है अगर नहीं तो बता दे कि दुनिया का सबसे बड़ा और विचान अनकॉंडा ग्रीन अनकॉंडा होता है जो साउथ अमेरिका और एमेजॉन के नदियों में पाया जाता है अब तक के सबसे बड़े ग्रीन अनकॉंडा की लंबाई लगबग 28 फिट थी लेकिन जरा इस कचवे से मिले जो साइज में दो गुना बड़ा है इसका नाम लेदर बैक सी टर्टल है ये कचवा लगबग 25 साल तक जीवित रह सकता है इस कचवे की लंबाई की बात करे तो इसकी लंबाई लगबग 7 फिट 2 इंचे और इसका वजन लगबग 700 किलो तक होता है ये कचवा जब पानी में होता है तब ये 35 के एमपेल के रप्तार से तहर सकता है अब जरा इस 46 पावाले जीव से मिले जिसका इंगलिश नाम सेंटेपिड है हुरिंदी में इसे कनकजुरा कैते है आपने इसे कभी ना कभी तो देखाई होगा लेकिन जरा इस कोलोपेंडरा गिगिटी ऐसी मिले जो इसी के परजाती का एक जीव है लेकिन ये साइज में बड़ा होता है ये लगबग 1 फिट तक लंबा हो सकता है इतने बड़े कनकजुरे को देखके तो कोई भी घबरा जाएगा हम सभी ने मगरमच तो देखे ही है और मगरमच तो कितने खतरना होते है आपको तो पता ही होगा इनका जबड़ा इतना बड़ा और खतरना होता है जो किसी भी चीज़ को चीर सकता है एक साधारन मगरमच की लंबाई लगबग 10 से 12 फीट होती है लेकिन क्या होगा अगर आपके सामने इससे दो गुना बड़ा और विशाल मगरमच आ जाए जिसकी लंबाई लगबग 21 फीट हो आप तो पूरे के पूरे श्वाक हो जाओंगे लेकिन इतने बड़े मगरमच को पकड़ा गया था जिसका नाम लोलोंग था ये क्रोकडाई लगबग 50 साल का था जिसे 2011 में फिलिपिन्स में पकड़ा गया था इसका वजन लगबग 1 टन से भी ज्यादा था सो दोस्त तो आपको इन में से कौन सा एनिमल बड़ा और खतरनाक लगा नीचे कमेंट करके बताईए